हेलो बच्चों, welcome to bestapproach। मैं हूं विपिन गुप्ता और आप लोगों के लिए लेके आया हूं Mathematical Reasoning की जो हमारी शीट है उसकी एक्सरसाइज नंबर 3 का न्यूमेरिकल नंबर 66। ओके, तो आओ भाई देखते हैं न्यूमेरिकल में क्या लिखा हुआ है। लेट स्टार स्क्वायर, ये आपके पास एंड ऑपरेशन और और ऑपरेशन दोनों में से कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास गिवन है such that Boolean expression this is tautology. ये टोटोलॉजी है तो इनमें पता लगाना है कि स्टार और वो जो स्क्वायर जैसे बना है वो क्या हो सकते हैं, ठीक है। वो नोटेशन है उनकी और कुछ नहीं है। तो main फंडा क्या है कि इसको हम लोग देखेंगे टोटोलॉजी है, मतलब ये दोनों टोटोलॉजी, अगर ये ऑपरेशन अगर टोटोलॉजी दे रहा है तो इसका रिजल्ट आपके पास ट्रू होगा, ठीक है। तो इस रिजल्ट ट्रू के लिए मैं क्या करता हूँ, वेन डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूँ, एक एक ऑप्शन करके इसमें एंटर कर लेते हैं, वो आसान तरीका रहेगा, समझने में आ जा, आ जाएगा आपको। ये वाला ऑपरेशन सबसे पहले मैं यहाँ पर फिट कर देता हूँ, तो P और नेगेशन Q, फिर इसके साथ में लिखा है इंप्लाइज दैट P, और यहाँ पर ये आ जाएगा और ऑपरेशन Q के साथ, ये सिचुएशन है, ठीक। और इस वाले पार्ट को अगर मुझे सॉल्व करना होता है तो लिखते हैं हम लोग नेगेशन ऑफ P और नेगेशन Q, और यहाँ आ जाएगा और P और Q। क्या इसके लिए जो वेन डायग्राम बनेगा वो पूरा कंप्लीट होगा? आओ देखते हैं एक बार, जरा समझ लेते हैं इस बात को। ये आपके पास P और ये आपके पास Q है, लिख देते हैं यहाँ पर P और Q। ये वाली बात हो रही है कि भाई दोनों का यूनियन लेना है, तो दोनों का अगर यूनियन लेना है तो हम लोग पहुंच गए दोनों का यूनियन लेने, ये हो गया यूनियन। फिर बात हो रही है नेगेशन पे, बाद में बात करेंगे, P और नेगेशन Q उनका यूनियन लेना है, तो P पर तो ये पूरा कंप्लीट हो गया, और नेगेशन Q मतलब Q से बाहर वाले पार्ट की बात हो रही है, तो Q से बाहर वाला पार्ट ये सारा। अगर मैं इसको दूसरी लैंग्वेज में और बताने की कोशिश करूं तो ज़्यादा आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। नेगेशन ऑफ P, यह मैंने डिमॉर्गन्स लॉ लगा दिया है, एंड Q, एंड ऑपरेशन हो गया, तो अब ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। नॉट P मतलब P से बाहर वाला पार्ट और Q ये वाला पार्ट, तो P से बाहर वाला पार्ट और Q पूरा में जो कॉमन पार्ट है वो सिर्फ ये है, जो वर्टिकल लाइंस है, सिर्फ ये। तो क्या टोटोलॉजी होगा? ये बिल्कुल टोटोलॉजी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए यहीं पर आपका रॉन्ग हो गया। अब हम लोग बात करेंगे ऑप्शन नंबर बी की। तो ऑप्शन नंबर बी में हम लोग पुट करना स्टार्ट करते हैं, तो लिखा है P और स्टार की पोजीशन पर लगा देंगे और का ऑपरेशन, और ये लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पर ये एक साथ ही ले लेते हैं, नेगेशन हो गया, ये और हो जाएगा, P लिख दिया, और इस वाले के सेकंड वाले पार्ट में क्या लिखा है, एंड ऑपरेशन, तो P एंड Q हो गया। इसके लिए वेन डायग्राम एक बार हम लोग प्लॉट कर लेते हैं, पहले यहाँ देख लें, तो negation of P and Q ये सिचुएशन है, और ये तो और ऑपरेशन चल ही रहा है आपके पास। इसके लिए वेन डायग्राम यहाँ बनाते हैं, स्पेस कम है, दिख रहा है, ओके। ये P हो गया और ये Q हो गया, पहले बात हो रही दोनों का एंड ऑपरेशन, मतलब दोनों का इंटरसेक्शन, वो यहाँ आ गया। इसका यूनियन कंसिडर करना है, नेगेशन ऑफ पी मतलब पी से बाहर वाला पार्ट पूरा, और क्यू के साथ उसका इंटरसेक्शन है, मतलब कौन सा पार्ट आएगा, सिर्फ ये वाला पार्ट आएगा, ये, ये वाला पार्ट, ठीक है। इसका मतलब ये पार्ट नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर बी भी आपका रॉन्ग हो गया। अब हम लोग बात कर लेते हैं ऑप्शन नंबर सी की। तो ऑप्शन नंबर सी के लिए मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। ये ऑप्शन नंबर ए के लिए हम लोगों ने वर्क किया था, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के लिए वर्क किया था, अब ऑप्शन नंबर सी के लिए वर्क कर रहे हैं। तो इस वाले पार्ट को हम लोग क्या लिख रहे हैं, नेगेशन ऑफ पी, और ये सिंबल यूज कर ले रहे हैं, एंड ऑपरेशन, नेगेशन क्यू, फिर और ऑपरेशन यूज हो जाएगा पी, फिर यहाँ पर और ऑपरेशन यूज होगा क्यू के साथ। ये है कहानी, ठीक है। इस ऑपरेशन किसके साथ इन्वॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा नेगेशन ऑफ एंड ही रहने देते हैं, ये थोड़ा सा इजी हो जाता है ना समझना आप लोगों के लिए, ठीक है। इसको एंड ही रहने देते हैं, ठीक है। इसका हम वेन डायग्राम हम लोग बना रहे हैं भाई। पी और क्यू मतलब पूरा पार्ट जो भी गोले के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। पी और क्यू बता दो आप इसको कि ये पी है और ये क्यू है। और ऑपरेशन लेना है, नेगेशन लगा, नेगेशन देख लेंगे, पी नेगेशन क्यू, तो पी पूरा ये पार्ट, क्यू के बाहर वाला पार्ट, तो क्यू के बाहर वाला पार्ट और पी, उनका अगर हम लोग इंटरसेक्शन लेते हैं तो ये आ गया आपके पास पी और ये क्यू के बाहर वाला पार्ट और ये पार्ट आ जाएगा आपके पास फाइनली। लेकिन इसका क्या करना है, आपने नेगेशन लेना है, मतलब इस वाले पार्ट को छोड़कर बाकी पूरा। अब जैसे ही आप पूरा लेंगे इसके लिए, तो मैं वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, इसी पार्ट को छोड़कर पूरा अगर करेंगे तो पूरा सेलेक्ट हो गया, पूरा सेलेक्ट हो गया, इसका मतलब ये आंसर आपके पास करेक्ट हुआ। तो ऑप्शन नंबर सी आपका मैच कर गया। ऐसे ही आप ऑप्शन नंबर डी को भी सॉल्व कर सकते हो। Thank you.